एक जंगल में एक हाथी और एक बकरी रहते थे, दोनों बहुत पक्के दोस्त थे, दोनों साथ में मिलकर हर दिन खाने की तलाश करते और साथ में ही खाते थे, एक दिन दोनों खाने की तलाश में अपने जंगल से बहुत दूर निकल गए, वहां उन्हें एक तालाब पर एक बेर का पेड था। पर एक बच्चा सो रहा था और चिडिया दाने की खोज में कहीं गई हुई थी। बेर का पेड जोर से हिलाने के कारण चिडिया का बच्चा घोंसले से बाहर तालाब में गिर पड़ा और डूबने लगा। चिडिया के बच्चे को डूबता हुआ देखकर उसे बचाने के लिए बकरी तालाब में कूद गई लेकिन बकरी को तैरना नहीं आता था इस वजह से वह भी तालाब में डूबने लगी बकरी को डूबता हुआ देखकर हाथी भी तालाब में कूद गया और उसने चिडिया के बच्चे और बक्री दोनों को डूबने से बचा लिया इतने में चिडिया भी वहाँ पर आ गई थी और वह अपने बच्चे को सही सलामत देखकर बहुत खुश हुई उसने हाथी और बकरी को इसी तालाब और बेर के पेड के पास रहने के लिए कहा तब से हाथी और बकरी भी चिडिया के साथ उस बेर के पेड के नीचे रहने लगे कुछ ही दिनों में चिडिया का बच्चा बड़ा हो गया चिडिया अपने बच्चे के साथ जंगल में घूम कर आती थी और हाथी और बक्री को जंगल में किस पेड़ पर फल लगे हैं इसकी जानकारी देती थी इस तरह हाथी, बक्री और चिडिया मजे में रहते और खाते पीते थे कहानी से सीख हमें किसी का बुरा नहीं करना चाहिए अगर हमारी गलती से किसी को परेशानी होती है तो उस गलती को सुधारना चाहिए और मन मुटाव दूर करते हुए एक दूसरे की मदद करनी चाहिए